सेना भरती का जज़वा रखने वाले युवाओं के लिए हमिर्पु का राजेश कुमार फ्री में कोचिंग देकर तयारी करवा रहा है और राजेश का सपना है कि आने वाले समय में युवाओं की पल्टन तयार करके सेना में भेज़े ताकि देश की रक्षा हो सके इसलिए राजेश कुमार ने अपने ग्रुप का नाम ही पल्टन रखा है देश सेवा का जज़वा मन में संजोई युवाओं को एक सही रह दिखाकर सेना में भरती के लिए तियार करवाने के लिए सेना में पैंशन आये हुए बतार कमांडो नरिक्षक राजेश कुमार ने हमिरप करीब 17 साल तक सेना में सेवाई देने के बाद राजेश कुमार ने घर पर आकर युवाओं को सेना भरती के लिए प्रसिक्षन दे रहे हैं राजेश ने भारतिय सेना में आर्मी कमांडेंट के तहद नरिक्षक रह चुके हैं राजेश कुमार का कहना है कि आज के समय में युवाओं को सही मार्ग दर्शन न मिलने की कारण सेना में भरती होने के लिए दिक्कती पेश आती हैं उन्होंने कहा कि युवाओं को फिजिकल ट्रेनिंग ग्रूप पल्टन के तहद युवाओं को फ्री में कोचिंग देकर सेना भरती के लिए तयार किया जा रहा है प्रोपर तरीके से नहीं मिल पाता है तो मैंने इन लोगों को यहां पर देखा इन बच्चों को यहां पर देखा तो मेरे अंदर की आतमा तो कुछ दिल की आवाज आए कि मैं इनके लिए कुछ करूँ इसलिए मैं एक छोड़ा सा क्यांप स्टार्ट किया है जिस कोई इनको प्रवाता हूं उसके लाबा और कुछ नहीं लेता हूं ना ही इनसे कोई पैसा लेता हूं ना ही कोई फीस लेता हूं मेरी यहां पर हमिर्पर के अंदर सभी लोगों से यहीं बिंती है सभी बच्चों से यहीं बिंती है कि जो भी इस ग्रूप को जोइन करना चारता ह यहाँ पर जितने बच्चे आते हैं पर्टन के नाव से जाना जाते हैं एक छोड़ा से ग्रूप हमारा जिसे हम नाव दिया है पर्टन इसके लिए हम मैं उन्हें यही बताता हूँ कि ट्रेनी फीजिकल बनाने के लिए आर्मी बढ़ती होने के लिए एक तो सबसे पहले अपना नशा त्याग दें जो भी बच्चे आगर कोई नशा करता है ड्रिंक लेता है बीडी इतमाकूर सीक्रेट कुछ भी यूज़ करता है वो उसे त्याग दें क्योंकि यह ऐसी चीज़े हैं जो हमारे फीजिल को आगे बढ़ने से रोकती हैं लेरे इसमें दो मक्सद पूरी हो जाते हैं एक तो बच्चों का फीजिकल पूरा हो जाता है और दूसरा जो हो है बच्चे जो नसी की तरफ बढ़ रहे हैं वो भी कम ह हो जाता है उस से दूर जले जाते हैं बिल्कुल मैं पहले है इंडिएन आर्मी के यंदर 17 साल जॉब करके आ रहा हूं इंडियन आर्मी के अंदर मैं आर्मी कमांडों के अंदर जो इसकी चीज़े नख़ clay तो इसी चीज़ए को मड़े नधिज़र रखते हुए यह यह ई की है ताकि बच्चे जो आगे बढ़ सके और अपना ब्विश्य बना सके तर्म मेरा हमी प्रभास्यों की सभी युवाओं को यही मेसेज है कि हमारे इस गृप को बढ़ाने के लिए जार से जादा बच्चे यहां पर जोइन करें और इस गृप को आगे से बढ़ाने के लिए नहीं योवाओं का कहना है कि राजेश कुमार की द्वारा बहुती बढ़िया तरीके से सेनावर्ती के लिए तरियारी करवाई जाती है और हर दिन सुबह तड़के और देर शाम को मैदान में प्रैक्टिस करवाई जाती है जिससे काफी कुछ देखने को मिल रहा है सर मैं ट्रेनिंग लेता हूं आर्मी की ट्रेनिंग लेने आरहा हूं आर्मी में जाने के लिए और सर मैं मिस्टर ट्रेनिंग दे रहे हैं सुबह पांच बज़े हम आते हैं यहां पर और सर भी पांच बज़े से पहले आ जाते हैं मतलब अरम मतलब हमें रंफुर मात चैनिंझ कर्वाते हैं उसके बातव एक्सिसाइज कुरवारते हैं औरसे इस यूप बहुत ही बमारे लिए बहुत अच्छी बात है कि हमें मतलब मतलब फ्री में दे रहे हैं. कोचिंग है और मतलब ऐसा तो सर हम कोचिंग सभी देते हैं पर मतलब सर जैसे सर दे रहे हैं वैसे कोई देवाएगा सर। सभी को जो मुझे मेरे गाउंवाले आए और या फिर मेरे दोस्त बगाए मैं तो उनको सभी को यह बोलता हूं मेरे कई दोस्तों ज्वाएन में कर चुके हैं सर और मतलब मैंने उनको यही बोलता हूं कि अगर हमें यहां नजदीक कोचिंग मेरे तो हमें उनना बगारा या सुजनब में जाने की जुरूत नहीं मैं यहां पर आर्मी की त्यारी के लिए ट्रेनिंग ले रहा हूं और हम सुबा यहां पर डेली पांच बजाते हैं कोचिंग लेंड के लिए और जो हमारे सार रहों में बहुत अच्छे से कोचिंग देते हैं और जहां भी हमें कोई पता नहीं लगता है तो खुद और हम बिल्कुल फ्री ओफ कॉस्ट आते हैं, हम से कोई फीस नहीं ली आती है, और हमें डेली बोलाता है कि हमने आना है और बस आयां पर दो